लाखों दर्शकों का भरोसे मंद नीज चैनल आर नाइन भारत यह तिराम समयत अजीत कुमार, जब्रकास कुमार, अविशेक कुमाश्रवास्थों दीना नात दास आधि प्रसिक्षक्र कर सिक्षन दे रहे हैं बताया गया कि छोटे बच्चों को ऐसे फिक्चर देना है जिसे वो पढ़ाई से दूर ना भागे B.E.O. ने कहा कि 29 अगर्स से प्रिधनाध्यापकों को प्रसिक्षन दिया जाएगा और आंगनवारी के सेविकाओं को टोला सेविकों को यह उंग विकास मित्रों को बताया गया गिविकलांग बच्चों को सर्वे कर चिन्नीत करें और कैम्प लगा कर दिव्यंगताओं को प्रमारपत्र दिया जाएग रतिभागियों में जीत्यंद्र कुमार रजत्स, तुमन कुमारी, पूजा प्रिया कुमारी, दीपारे कुमारी आदिश शामिल थे शिक्टा से रिज्यंद किरी पोड़ इसकारजक्रम की सुरुवात के लिए परखंड शिक्टा की परखंड विकास पतादिकारी मीरा सर्मा आई और दिप प्रजवलित करके इसकारजक्रम का सुभारंब गी इसके लिए सदन उनको विशेस तालियों से स्वागत किया और उनकी विशेस तालियों से विदाई गी यह जो पर्सक्षन का बैठक किया गया इसके बाद क्या क्या सिक्षन देया जा रहा है यह जो है चाहक परशिक्षन है यह अभी शिक्षा ब्यार्शी ट्रेनिंग हॉल में वहांच दिवसिया गयरावास यह चाहक परशिक्षन है यह भारत सरकार का एक महतोकांची होजना है जो 5 जुलाई 2021 से कार्च कर रहा है इसमें छात्रों के मुलहुत गुनियादी सक्षर्ता यह संख्या ग्यान पर फोकस करना है जो बच्चे आंगन वाड़ी बाल वाड़ी से आएंगे उनको विद्याले में बच्चों का समगर विकास हो बच्चे जो है अंग बच्चों में अंग की पाशान सब्दों का ग्यान ऐसे जो है बहुत सारी एक्टिवीटी हो इसके लिए जो है यहाँ पे नामित बर्वन के सिक्षोकों का परसिक्षन चल रहा है इसके सेकेंड फेज में प्रधान सिक्षोकों का परसिक्षन भी दिया जाएगा आज अभी हम लोग एफल एंग कार्जकरम के ताथ बुनियादी सक्षर्ता और सेंख्यात्मक ज्यान के हम लोग उसमें चर्चा कर रहे हैं